हेलो बच्चों, नमस्ते, स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे यूट्यूब चैनल में। तो अभी हम स्टार्ट करने जा रहे हैं class 9th algebra यानी कि मैथमेटिक्स पार्ट वन का चैप्टर नंबर वन मतलब सेट्स, ठीक है। तो ये लेसन के अंदर हम लोग कौन-कौन से टॉपिक्स देखने वाले हैं, चलिए सबसे पहले हम उसको समझ लेते हैं। तो देखो बच्चों, हम लोग क्या-क्या स्टडी करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम लोग सेट्स के बारे में जानेंगे कि सेट होता क्या है, ठीक है। और फिर उसके बाद हम क्या देखेंगे, types of sets, Venn diagram, equal sets and subset, universal set, intersection and union of sets, और लास्ट में हम लोग क्या देखेंगे, number of elements in a set. मतलब ये जो सारे टॉपिक्स है ना, इन्हें हम लोग कवर करने वाले हैं इस चैप्टर नंबर वन में, ठीक है बच्चों। तो अभी हमारा पहला टॉपिक देखेंगे सेट का इंट्रोडक्शन। ओके, सेट होता क्या है, मतलब किसको कहा जाता है सेट। इसके अलावा सेट को लिखने के जो भी मेथड्स हैं वो भी मैं आप लोगों को यहाँ पर बताने वाली हूँ। यानी इस वीडियो में ये वाला जो टॉपिक है ना बच्चों, इसको अभी हम लोग कवर करेंगे, ठीक है। और जो आपका Practice Set 1.1 है ना, उसको हम लोग सॉल्व करेंगे नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। तो इसे समझना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप सेट को समझे रहोगे तभी जाके आप लोग Practice Set 1.1 के क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए बच्चों स्टार्ट करते हैं और सेट का हम लोग इंट्रोडक्शन देख लेते हैं। चलिए बच्चों अभी हम समझते हैं सेट के बारे में। तो सेट क्या होता है बच्चों, तो ये ना कलेक्शन होता है। किसका कलेक्शन होता है, तो वेल डिफाइंड ऑब्जेक्ट्स का कलेक्शन होता है। देखो यहाँ पे इसका डेफिनेशन बताया गया है कि a collection of well defined objects is called a set. यानी कि कलेक्शन तो होना चाहिए, लेकिन ऐसे ही किसी भी चीज का कलेक्शन नहीं, बल्कि वेल डिफाइंड ऑब्जेक्ट्स का कलेक्शन होना चाहिए। वेल डिफाइंड ऑब्जेक्ट का मतलब क्या होता है, जैसे कि एग्जाम्पल की मदद से हम समझते हैं। देखो मैंने यहाँ पर ना एक ए है, एक बी है और एक सी है, ठीक है। मैंने ए से सवाल पूछा, मैंने बोला कि आप ना मुझे स्टार्टिंग के पाँच काउंटिंग नंबर्स बताइए, ठीक है। तो ये जो ए है बच्चों, इनका जवाब क्या होगा, स्टार्टिंग के पाँच काउंटिंग नंबर्स कौन-कौन से होते हैं, एकदम शुरू से स्टार्ट कीजिए, एक दो तीन चार और ये पाँच, ठीक है। और फिर मैंने क्या किया, यही सवाल बी से भी पूछा कि आप मुझे स्टार्टिंग के पाँच काउंटिंग नंबर्स बताओ। तो बी का जवाब क्या होगा बच्चों, यही होगा एक दो तीन चार और ये पाँच, यही होगा ना। और यही सवाल मैंने सी से भी पूछा, चलो बताओ स्टार्टिंग के पाँच काउंटिंग नंबर्स, तो सी ने मुझे जवाब दिया एक दो तीन चार और ये रहा पाँच, ठीक है। तो देखो बच्चों ये वाला जो क्वेश्चन था जो मैंने इन तीनों से पूछा, तो सबका जवाब इसमें क्या है, सेम है ना, सबके लिए सेम है। अगर मैं यही वाला सवाल आपसे पूछूँ तो आपका भी आंसर यही होगा एक दो तीन चार पाँच, यानी कि ये क्वेश्चन मैं चाहे जिससे भी पूछ लूँ सबका आंसर क्या होगा बच्चों, सेम होगा। मतलब ये वाला जो कलेक्शन है ना, ये क्या है, वेल डिफाइंड, यानी सभी के लिए ये सेम है ना। ऐसा तो नहीं कि पर्सन टू पर्सन चेंज हो रहा है, पर्सन टू पर्सन ये चेंज हो रहा है क्या, नहीं ना। हर जगह क्या होगा, चाहे आप किसी से भी पूछ लो, स्टार्टिंग के पाँच काउंटिंग नंबर्स बताइए, यही जवाब मिलेगा, ठीक है। तो ये कैसा ऑब्जेक्ट है बच्चों, तो ये आपका वेल डिफाइंड ऑब्जेक्ट है, ठीक है। तो ऐसे कलेक्शन को ही हम लोग क्या कहते हैं, सेट बोलते हैं, ठीक है।
अच्छा, सेट किसको नहीं बोला जाता है? तो देखो बच्चों यहाँ पर ये वाला एग्जाम्पल देखना, मैंने ना अभी ए से पूछा, ठीक है, ए से क्या सवाल पूछा, देखिए बच्चों अगर मैंने ये वाला सवाल brave children in the class A से पूछा तो ए किसी और बच्चे का नाम बताएंगे, ठीक है। अगर मैंने यही सवाल बी से पूछा तो बी के लिए कोई और ब्रेव बच्चे हो सकते हैं, हो सकता है ना। आप सपोज करो कि ये तीनों क्या है, टीचर्स हैं, ठीक है, कोई हिंदी का है, कोई मैथ का है, कोई इंग्लिश का है, ठीक है। अभी इंग्लिश वाले टीचर से मैंने पूछा कि आप बताइए brave children in the class, यानी आपके क्लास में जो भी ब्रेव बच्चे हैं उनके नाम बताओ, ठीक है। तो ये जो इंग्लिश वाले सर है बच्चों वो अलग-अलग बच्चों के नाम बताएंगे। इसके अलावा अगर मैंने मैथ्स की टीचर से पूछा कि बताइए brave children in the class, ठीक है, तो मैथ्स की टीचर के लिए, अ, ब्रेव बच्चे कुछ और भी हो सकते हैं, है ना, वो वेल डिफाइंड नहीं है, यानी पर्सन टू पर्सन वो क्या हो सकता है, चेंज हो सकता है, ठीक है। अगर मैंने यही सवाल इंग्लिश के टीचर से पूछ दिया, यानी कि सी से पूछा कि बताइए brave children in the class, चलो ब्रेव छोड़ देते हैं, इंटेलिजेंट की बात करते हैं, ठीक है। हमने एक सवाल पूछा, सारे टीचर्स थे तीनों से, कि आप बताइए कि आपकी क्लास में इंटेलिजेंट बच्चे कौन-कौन से हैं, ठीक है। तो देखो इंग्लिश के टीचर के लिए जो भी इंटेलिजेंट बच्चे हैं वो अलग होंगे, है ना, जो उनके क्लास में अच्छे से पढ़ाई करते होंगे, अच्छे मार्क्स लाते होंगे, ठीक है, उनके लिए वो बच्चे इंटेलिजेंट होंगे, ठीक है। उसी प्रकार से अगर हमने मैथ्स वाले टीचर से पूछा कि बताइए intelligent students in your class, तो वो क्या करेंगे, वो अपने हिसाब से बच्चों को बताएंगे कि ये बच्चे इंटेलिजेंट हैं, ठीक है। उसी प्रकार से अगर हमने किसी और टीचर से पूछा तो उनका भी जवाब क्या होगा, अलग-अलग होगा, है ना। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो मतलब आंसर है, सभी का आंसर क्या आ रहा है, अलग-अलग आ रहा है, यानी कि पर्सन टू पर्सन ये क्या है बच्चों, चेंज है, ठीक है। ये वेल डिफाइंड नहीं है क्योंकि हर किसी के लिए अलग-अलग जवाब आ रहा है, इसीलिए ये आपका सेट नहीं होगा। ये जो है ना brave children in the class या फिर intelligent students in your class, ठीक है, तो ये भी आपका सेट नहीं होगा। तो सेट क्या होगा बच्चों, ये होगा set days of a week. जैसे कि मैंने आपको एग्जांपल बताया था ना ये नंबर वाला, उसी तरीके से डेज ऑफ अ वीक का भी है। अगर मैं ए से पूछूं डेज ऑफ अ वीक तो वो क्या बताएंगे, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, ठीक है, यही सातों दिन के नाम बताएंगे। वैसे ही बी से पूछ लो, सी से पूछ लो, चाहे दुनिया में घूम करके किसी से भी पूछ लो डेज ऑफ अ वीक, तो सभी का जवाब एक ही होगा। क्या होगा, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, है ना। तो ये एक ऐसा ऑब्जेक्ट है, तो ये एक वेल डिफाइंड ऑब्जेक्ट है, इसीलिए हम लोग इसको सेट बोल सकते हैं, ठीक है। तो ये क्या है बच्चों, ये वाला कलेक्शन सेट का है, ठीक है। फिर यहाँ पे मैंने बोला मंथ्स इन अ ईयर, तो बताइए क्या ये सेट है या फिर नहीं है। जल्दी से जाओ और कमेंट करो। वैसे तो मैं आपको बताने वाली हूँ, लेकिन अभी आप कमेंट करके बताइए यस और नो। अगर है तो यस लिखो, नहीं है तो नो लिखो। बताओ months in a year, comment कीजिए, क्योंकि जितने ज़्यादा आप लोग एक्टिव होकर के पढ़ाई करोगे आपके कंसेप्ट उतने ही अच्छे से क्लियर होते जाएंगे, ठीक है। तो क्या ये सेट है? तो इसका जवाब होगा यस, ये आपका सेट है। क्यों? क्योंकि देखो मंथ्स इन अ ईयर वो पर्सन टू पर्सन चेंज नहीं होने वाला, सभी के लिए वो सेम रहेगा। चाहे आप मेरे से ये सवाल पूछो, चाहे मैं आपसे पूछूं, चाहे आप किसी से भी पूछ लो, मंथ्स इन अ ईयर तो सभी का जवाब एक ही होगा। क्या होगा? जनवरी फरवरी पूरा ऐसे दिसंबर तक वो लोग जाएंगे, ठीक है।
तो ये आपका सेट है। फिर यहाँ पे एक और स्टेटमेंट दिया गया है फ़र्स्ट टेन काउंटिंग नंबर्स मतलब स्टार्टिंग के दस काउंटिंग नंबर्स तो सभी का जवाब इसमें भी सेम होगा, जैसे यहाँ पर हमने देखा था, है ना? सेम था ना? तो इसीलिए क्या ये आपका सेट है? बताओ जल्दी से सेट है कि नहीं? कमेंट करके बताइए। सेट है? तो जी हाँ बिल्कुल ये सेट है, क्योंकि ये पर्सन टू पर्सन चेंज नहीं होने वाला। लेकिन अब यहाँ पर आ जाइए brave children in the class क्या ये सेट है? इसके लिए भी आप कमेंट कर सकते हैं। वैसे तो मैंने आपको बता ही दिया है, पर कर लीजिए। बताइए, क्या ये सेट है? तो ये सेट नहीं है, क्योंकि ये पर्सन टू पर्सन क्या होता है? चेंज होगा ना। ठीक है, क्योंकि ब्रेव बच्चे आ, किसी और के लिए कुछ और हो सकते हैं और दूसरे टीचर के लिए कुछ और हो सकते हैं मतलब दूसरे दूसरे बच्चे हो सकते हैं ना तो ये पर्सन टू पर्सन क्या होता है बच्चों चेंज होता है इसके लिए ये वेल डिफाइंड ऑब्जेक्ट नहीं है और वेल डिफाइंड ऑब्जेक्ट अगर ये नहीं है तो फिर हम इसको सेट नहीं बोल सकते ठीक है? तो ये सेट नहीं है ये जो आपको दिखाई दे रहा है ना ये सेट नहीं है बाकी ये तीनों सेट्स हैं ठीक है? और देखो बच्चों अगर आप लोगों के मन में और भी एग्जाम्पल्स हैं सेट के, ठीक है तो आप लोग ज़रूर मुझे कमेंट करके बताइए जो भी आपके दिमाग में आ रहा है, जो भी कलेक्शन ठीक है तो वो आप कमेंट करके बताओ कि कौन कौन से ऑब्जेक्ट्स अभी सेट हो सकते हैं, ठीक है तो ज़रूर आप लोग कमेंट करके बताइएगा, ठीक है। अब चलिए बच्चों, हम लोग थोड़ा आगे बढ़ते हैं और सेट के बारे में और भी जो भी बेसिक चीज़ें हैं उनको हम लोग समझते हैं। तो देखो बच्चों, यहाँ पे क्या बताया गया है कि we denotes set by capital letters जैसे कि A B C D E F G H पूरा जेड तक। यानी कि इसका सिंपल सा मतलब ये है कि जो हमारा सेट होता है ना बच्चों, उसको हम लोग डिनोट करते हैं किससे? कैपिटल लेटर से, ठीक है? जैसे कि मैंने यहाँ पे एक सेट लिखा सपोज़ करो, चलो मैं यहाँ पे सेट लिख देती हूँ इस तरीके से नंबर्स का, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच, ठीक है? तो इसे अगर मुझे डिनोट करना है ना तो मैं किससे डिनोट करूँगी बच्चों? कैपिटल लेटर से। वो ए भी हो सकता है बी सी कुछ भी हो सकता है, ठीक है? तो इस तरीके से क्या किया जाता है? सेट को डिनोट किया जाता है, ठीक है? तो इस बात को भी आपको ध्यान में रखना है। और एक और बात बताऊँ, इसके अंदर के ये जो नंबर्स है ना बच्चों, इनको क्या कहा जाता है? एलिमेंट्स कहा जाता है, ठीक है? क्या कहा जाता है? एलिमेंट्स। जैसे कि ये वन क्या है? तो वन एलिमेंट है, कौन से सेट का? सेट ए का। फिर ये थ्री क्या है? तो थ्री आपका एलिमेंट है, कौन से सेट का? तो सेट ए का, ठीक है? तो इसके अंदर के जो नंबर्स हैं इनको क्या कहा जाता है बच्चों? एलिमेंट्स कहा जाता है, ठीक है? Five is the element of a set A, okay, clear है? अब देखो यहाँ पे एक और बात आप लोग समझ लीजिएगा कि जो एलिमेंट्स होते हैं ना बच्चों सेट के अंदर के, उनको रिप्रेजेंट किया जाता है कौन से लेटर से? स्मॉल लेटर से, ठीक है? जनरली तो ऐसा ही होता है कि सेट के अंदर के जो भी एलिमेंट्स होते हैं उनको हम लोग स्मॉल लेटर से क्या करते हैं? रिप्रेजेंट करते हैं। यानी सेट का नाम लिखना होता है कैपिटल में, लेकिन सेट के अंदर के जो एलिमेंट्स हैं अगर वो आ, मतलब इंग्लिश के लेटर्स आ रहे हैं तो वो किसमें आएँगे? स्मॉल लेटर्स में आएँगे। जैसे कि मैंने यहाँ पे लिखा सेट ऑफ वॉवेल्स, तो बताइए वॉवेल्स क्या क्या होते हैं। चलो अभी सेट का नाम ले लेते हैं बच्चों बी, ठीक है। तो वॉवेल्स क्या होते हैं इंग्लिश में आप जानते ही हैं, ए ई आई ओ यू, ठीक है। तो देखो इसके अंदर के जो एलिमेंट्स हैं वो हमने किससे डिनोट किया, स्मॉल लेटर से डिनोट किया ना। तो वही बात यहाँ पे बताई गई है कि इस तरीके से हम लोग क्या करते हैं, सेट के अंदर के जो एलिमेंट्स होते हैं उनको डिनोट करते हैं, ठीक है। तो एक एक बात को आप लोग अच्छे से समझते जाइएगा, ठीक है। बच्चों यहाँ तक की सारी बातें आपको समझ में आई ना। सेट किसको कहा जाता है, तो वेल डिफाइंड ऑब्जेक्ट का जो कलेक्शन होता है उसको हम लोग सेट कहते हैं। सेट को रिप्रेजेंट करना होता है तो किससे करते हैं, कैपिटल लेटर से करते हैं, ठीक है। इसके अलावा उसके अंदर के जो एलिमेंट्स होते हैं उनको हम लोग स्मॉल लेटर से क्या करते हैं, रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। अब चलिए हम लोग थोड़ा और आगे बढ़ते हैं और ये जो आप देख रहे हैं ना, इसका मतलब हम समझते हैं। ये जो सिम्बोल है बच्चों, ठीक है, इसका नाम क्या है, इसको क्या कहा जाता है, तो ध्यान से समझिएगा। यहाँ पे मैंने क्या लिखा है कि x और फिर ये वाला सिंबल और फिर ये a, ठीक है। इसका मीनिंग क्या होता है, यानी इसको रीड कैसे किया जाता है, पहले आप वो समझिएगा। तो देखो बच्चों इसके पढ़ने के ना दो तरीके होते हैं। पहला तो ये, आप क्या बोल सकते हो कि x belongs to belongs to set A, ठीक है। पहला तो ये तरीका है और दूसरा क्या तरीका है वो भी मैं आपको बता देती हूँ। देखो दूसरा आप इस तरीके से भी इसको रीड कर सकते हैं कि x is an element of, x is an element of set A, ठीक है। आप इसको ऐसे भी बोल सकते हैं, ऐसे भी बोल सकते हैं, दोनों का मतलब क्या होता है बच्चों, सेम होता है, ठीक है। अब इसका मीनिंग क्या है, तो क्या लिखा है, x belongs to A, मतलब ये जो x element है ना, ये कौन से सेट को बिलोंग करता है, तो सेट A को। मतलब आपके पास एक सेट A है, ठीक है, जिसके अंदर क्या है बच्चों, ये x element है, ठीक। तो ये जो एलिमेंट x है ना, ये क्या करता है, इसको बिलोंग करता है, किसको, सेट A को। तो वही बात हमने बताई है कि x belongs to A, ठीक है। आप ऐसे भी इसको बोल सकते हैं, या फिर मैंने इसी चीज को ऐसे बोल दिया कि x is an element of A, मतलब x क्या है, तो ये एलिमेंट है, कौन से सेट का एलिमेंट है, तो सेट A का एलिमेंट है, ठीक है। क्लियर, ये बात आपको समझ में आई। इसे आप लोग ध्यान में रखिएगा क्योंकि इस तरीके के क्वेश्चंस हम लोग Practice Set 1.1 में सॉल्व करने वाले हैं, ठीक है। अब चलो बच्चों यहाँ पे इसका मतलब समझ लेते हैं। यहाँ पे मैंने लिखा x और फिर ये वाला सिंबल लिख करके इसको काट दिया, ठीक है। अब ये काटने का मतलब क्या होता है, ठीक है, इसे आप लोग समझिए। अभी इसको भी रीड करने के दो तरीके हैं। पहला तो ये हो सकता है कि x does not, does not belongs to A, ऐसे आप बोलिए, या फिर, या फिर और इधर डाल देती हूँ, या फिर आप इसको ऐसे भी बोल सकते हैं कि x is not an element of set A, ठीक है। मतलब क्या हुआ इसका कि x does not belongs to A, यानी कि ये जो एलिमेंट x है ना, ये A को बिलोंग नहीं करता, यानी कि सेट A के अंदर वो एलिमेंट है ही नहीं। जैसे कि यहाँ पर रुको, ये हो गया, यहाँ पे मैंने वाई लिखा, जेड लिखा, इसके अंदर कहीं पे एक्स दिखाई दे रहा है? नहीं ना, एक्स तो है ही नहीं, ठीक है। मैंने आपसे पूछा कि बताओ एक्स क्या है, तो आप क्या बोलोगे, x does not belongs to A, यानी कि एक्स, अ, जो है वो सेट ए का एलिमेंट नहीं है। तो आप ऐसे भी बोल सकते हैं या फिर ऐसे बोलिए कि x is not an element of set A, ठीक है, दोनों का मतलब सेम होता है। तो ये सिंबल आप लोग ध्यान में रखिएगा, इसका मतलब बिलोंग्स टू, इसका मतलब अगर मैंने लिख करके उसको काट दिया तो वो क्या होता है, डज नॉट बिलोंग्स टू, ठीक है। इतनी बातें आपको क्लियर है। अब चलिए बच्चों यहाँ पर हम लोग थोड़ा और आगे चलते हैं और क्या समझते हैं कि सेट ऑफ नंबर्स, यानी जो नंबर्स होते हैं ना, नेचुरल नंबर्स, होल नंबर्स, जानते हो ना आप लोग, इंटीजर्स, ठीक है, रैशनल नंबर, फिर, आ, कौन से नंबर्स होते हैं, रैशनल नंबर के बाद रियल नंबर्स होते हैं, ठीक है। तो जब भी इन लोगों का सेट होगा, यानी ये नंबर्स का सेट होगा, तो उसको हम लोग किससे रिप्रेजेंट करेंगे और वो नंबर्स कौन-कौन से होते हैं, चलिए उनको फटाफट से हम समझ लेते हैं। तो देखो बच्चों यहाँ पे, अ, जैसे कि मैं आपसे पूछती हूँ नेचुरल नंबर बताइए, तो नेचुरल नंबर कहाँ से स्टार्ट होता है, class 8 में सीखा है ना, 1 से स्टार्ट होता है और पूरा इन्फिनिटी तक जाता है, ठीक है। तो नेचुरल नंबर के सेट को हम लोग जनरली किससे रिप्रेजेंट करते हैं बच्चों, ये कैपिटल एन से रिप्रेजेंट करते हैं, यानी एन क्या होगा, सेट ऑफ नेचुरल नंबर्स, ठीक है। नेचुरल नंबर्स कौन कौन से होते हैं, चलिए फटाफट से लिख लेते हैं। तो ये स्टार्ट होता है 1 से, कहाँ तक जाएगा, जहाँ तक भी जाना है वहाँ तक जाएगा, पूरा इन्फिनिटी तक जाएगा, ठीक है। ऐसे डॉट डॉट कर दो, पूरा इन्फिनिटी तक ये जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया आपका सेट ऑफ नेचुरल नंबर्स, ठीक है। फिर उसके बाद ये जो W फॉर, डब्ल्यू फॉर क्या होगा बच्चों, सेट ऑफ होल नंबर्स। अब ये होल नंबर्स क्या होते हैं, तो होल नंबर स्टार्ट होता है कहाँ से, 0 से, नेचुरल नंबर 1 से, और होल नंबर स्टार्ट होता है 0 से। तो देखो यहाँ पे लिखेंगे 0 1 2 3 4 5, इसी तरीके से ये आगे बढ़ता जाएगा, कहाँ तक, पूरा इन्फिनिटी तक। ये जो आप सिंबल देख रहे हो ना, ये किसका, अ, साइन है, तो ये इन्फिनिटी का है, यानी पूरा जितने भी नंबर्स होते हैं पूरा आगे तक ये चल, अ, मतलब, अ, चलते चला जाएगा, ठीक है। तो होल नंबर के सेट को हम लोग डब्ल्यू से रिप्रेजेंट करते हैं। इसके अलावा ये जो आई है ये कौन से नंबर को रिप्रेजेंट करता है, तो ये ना इंटीजर्स को रिप्रेजेंट करता है बच्चों, ठीक है। तो सेट ऑफ इंटीजर्स जब भी आएगा आपके क्वेश्चन में तो आप वहाँ पे कौन सा लेटर यूज करोगे, आई, ठीक है। तो देखो इंटीजर्स क्या होते हैं, तो इसके अंदर निगेटिव नंबर्स भी आते हैं, पॉजिटिव नंबर्स भी आते हैं, एज वेल एज ज़ीरो भी आता है। जैसे कि यहाँ पे मैंने लिखा, यहाँ पे डॉट डॉट कर दो, ठीक है। यहाँ पे मैंने लिखा minus three, minus two, minus one, फिर इधर ज़ीरो, वन, टू, थ्री, पूरा ये इन्फिनिटी तक जाएगा और इधर भी ये पूरा इन्फिनिटी तक जाएगा, मतलब जितने भी आगे के नंबर्स होंगे ना पूरा वहाँ तक जाएगा। देखो ऐसे मैंने कर दिया, ओके। तो याद रखना इंटीजर सबको अपने अंदर समा लेता है, यानी कि, अ, सारे नंबर्स इसके अंदर आ जाते हैं, चाहे वो निगेटिव हो या फिर पॉजिटिव हो या फिर ज़ीरो हो, ठीक है। तो इंटीजर के सेट को हम लोग आई से रिप्रेजेंट करते हैं। अब ये क्यू फॉर क्या होता है बच्चों, तो क्यू फॉर होता है रैशनल नंबर, ठीक है।
तो ये बस आपको अभी लेटर से ही याद रखना है। बाकी नंबर के बारे में, रियल नंबर्स के बारे में ना आप लोग जो आपका चैप्टर नंबर टू है उसमें पूरा अच्छे से डिटेल में डिस्कस करोगे, ठीक है। वहाँ पे रियल नंबर वो चैप्टर का नाम ही है, तो उसमें नंबर्स के बारे में आप लोग बहुत अच्छे तरीके से स्टडी करोगे। तो बस आपको ये समझ लीजिए कि ये जो क्यू है ना, तो आ, मतलब सेट ऑफ रैशनल नंबर जब भी आएगा तो उसे हम लोग क्यू से रिप्रेजेंट करेंगे। तो यहाँ पे हम लिख देते हैं Q is a set of rational numbers, ठीक है। अच्छा, रैशनल नंबर्स क्या होते हैं थोड़ा सा आपको रिवीजन करवा देती हूँ, वैसे आप जानते ही हो क्या होता है वो नंबर जिसको हम लोग पी अपॉन क्यू के फॉर्म में लिख सकते हैं, ठीक है। और इसके बारे में पूरा डिटेल आप पढ़ेंगे चैप्टर नंबर टू में, तो बिल्कुल भी चिंता मत करना, धीरे धीरे हम लोग आगे जाएंगे और करते जाएंगे, ठीक है। तो Q is the set of rational numbers. फिर उसके बाद ये जो आर है, आर से हम क्या रिप्रेजेंट करते हैं, तो R is a set of real numbers. ये क्या होता है, set of real numbers, okay. तो ये जो मैंने आपको लेटर्स बताए हैं ना बच्चों, इन्हें आपको समझना है अच्छे से, क्योंकि जब भी आपके क्वेश्चन में आया ना नेचुरल नंबर के बारे में कुछ भी, तो वहाँ पे आप कौन सा लेटर यूज़ करेंगे, एन का। अगर आपने एन लिखा मतलब वो समझ में आता है कि आप यहाँ पे किसकी बात कर रहे हैं, तो नेचुरल नंबर की बात कर रहे हैं। वैसे ही अगर होल नंबर आया तो फिर आपको क्या करना है, डब्ल्यू का यूज़ करना है। इंटीजर आया तो ये, रैशनल नंबर आया तो ये, और अगर आया रियल नंबर तो फिर आपको क्या करना है बच्चों, ये आर का यूज़ करना है। अच्छा, रियल नंबर होता क्या है, तो जितने भी नंबर्स होते हैं ना सबके सब क्या होते हैं, रियल नंबर्स ही होते हैं, ठीक है, समझ रहे हो। तो यहाँ पे हमने ये सारी चीज़ें देख ली। अभी हम क्या देखेंगे बच्चों, पता है आप लोगों को, जैसे कि बच्चों ये जो आपका सेट होता है ना, उसको लिखने के कितने मेथड होते हैं, तो दो मेथड होते हैं। कौन कौन से होते हैं, कैसे होते हैं, मैं आपको बताऊंगी। पहले आप इतना अच्छे से लिख लो, नोटबुक बना लो, जो भी चीज़ें आपको लिखाते जाऊंगी आप लोग लिखते जाइएगा, ठीक है। तो चलिए फटाफट से इसको लिख लीजिए, फिर उसके बाद हम लोग चलते हैं आगे। यहाँ पर देखिए बच्चों, हमारा नेक्स्ट टॉपिक क्या है, मेथड्स ऑफ राइटिंग सेट्स, यानी कि सेट्स को लिखने के मेथड। तो कितने मेथड होते हैं, दो मेथड होते हैं। पहला है आपका लिस्टिंग या फिर रोस्टर मेथड, और दूसरा क्या है बच्चों, रूल मेथड या फिर सेट बिल्डर फॉर्म, ठीक है। तो ये दोनों मेथड्स को याद करने का एक सिंपल सा तरीका है, वो क्या, नाम से ही आप लोग इसको समझो, ठीक है। देखो जैसे इसका नाम क्या है बच्चों, लिस्टिंग मेथड, इसको रोस्टर मेथड भी बोला जाता है। अभी देखो लिस्ट यानी क्या होता है बच्चों, जैसे कि हम लोग कोई भी ऑब्जेक्ट है उसका लिस्ट बनाते हैं ना, तो उसी को हम लोग लिस्ट बोलते हैं, राइट। तो इस मेथड में हम क्या करते हैं, जो हमारे ऑब्जेक्ट्स हैं उनका एक लिस्ट बना करके अच्छे से उनको लिख देते हैं करली ब्रैकेट के अंदर। जैसे आप लोग यहाँ पे देखिएगा, ये देखिए सारे नंबर्स को हमने क्या किया है, मतलब अच्छे से अरेंज करके यहाँ पे करली ब्रैकेट के अंदर लिख दिया है। यानी हमने क्या किया, नंबर्स की लिस्ट बनाई ना, ठीक है। तो ये किस में आएगा, लिस्टिंग मेथड में आएगा, ओके। अब ये वाले मेथड की बात करते हैं तो रूल यानी क्या होता है बच्चों, एक रूल रहता है ना जिसे क्या करना होता है, फॉलो करना होता है, ठीक है। तो इस मेथड में हम लोग क्या करते हैं, जो सेट है ना उसका रूल बताते हैं, और जब आप उस रूल को पढ़ते हो तो आपको समझ में आ जाता है कि इसके अंदर मतलब सेट के अंदर कौन कौन से एलिमेंट्स आने वाले हैं, ठीक है। जैसे एग्जाम्पल की मदद से समझो, ये देखो यहाँ पे क्या लिखा है, ध्यान से समझिए। देखिए क्या लिखा है और इसको कैसे पढ़ा जाता है पहले आप वो भी समझ लीजिए। देखिए यहाँ पे हम बोलेंगे कि set F is the set of all x such that, क्या बोला मैंने, ध्यान से मेरी बातों को सुनो, ठीक है। देखो set F is the set of all x such that x is a vowel of English alphabet, यानी कि ये जो आपका एक्स है ना, ये एक्स किसको डिफाइन करता है, तो जो सेट के अंदर एलिमेंट्स रहते हैं ना बच्चों, उनको वो डिफाइन करता है, ठीक है। तो एलिमेंट क्या है, यानी कि एक्स क्या है, तो x is a vowel of English alphabet. तो इंग्लिश अल्फाबेट में जो भी वॉवेल्स होते हैं उनको ये डिफाइन कर रहा है ना, सभी वॉवेल्स को, ठीक है। तो देखो बच्चों, अगर मुझे इसी सेट को लिखना है ये लिस्टिंग मेथड में, तो मैं कैसे लिखूंगी, देखो यहाँ पे हम क्या करेंगे, जो भी इंग्लिश अल्फाबेट के वॉवेल्स होते हैं, कितने वॉवेल्स होते हैं आप जानते ही हैं, बताइए कितने होते हैं, पांच वॉवेल्स होते हैं, ठीक है। तो उन्हें हम उठाएंगे और यहाँ पे ला करके करली ब्रैकेट के अंदर लिख देंगे, ठीक है, इस तरीके से ए ई आई ओ यू, समझे कि नहीं। तो देखो हमने क्या किया बच्चों, इस वाले मेथड में हमने एक रूल बताया, मतलब एलिमेंट को लेकर के हमने एक रूल बताया ना कि F is the set of all x such that x is a vowel of English alphabet, यानी कि एलिमेंट क्या है, तो वो एलिमेंट है वॉवेल ऑफ इंग्लिश अल्फाबेट, ठीक है। और इसी को हमने रूल मेथड में कैसे लिखा, रूल नहीं लिस्टिंग मेथड में कैसे लिखा, पूरा हमने जो वॉवेल्स थे उनको अच्छे से लिस्ट बना करके इधर डिफाइन कर दिया, ठीक है। तो ये होता है बच्चों दोनों में डिफरेंस। रूल यानी क्या, एक रूल बताते हैं और इसमें पूरा लिस्ट बनाते हैं, ठीक है। चलिए कुछ और एग्जाम्पल्स देखते हैं। जैसे यहाँ पर ये पहला वाला देखिएगा, ये जो सेट है ना, इसके अंदर कौन कौन से एलिमेंट्स हैं, एक तो है माइनस थ्री, दूसरा है प्लस थ्री, ठीक है। अब इसे आपको लिखना है रूल मेथड की मदद से, तो कैसे लिखोगे बच्चों, देखो इसके अंदर का जो एलिमेंट है ना उसको कौन डिफाइन करेगा, तो ये जो एक्स है ना वो डिफाइन करेगा, ठीक है। देखो हम कैसे लिखेंगे, यहाँ पे हम लिखेंगे कि set A is the set of all x, क्या बोला मैंने, ऑल एक्स, फिर सच that x क्या होगा, तो यहाँ पे आपका एक्स जो है ना वो हो जाएगा बच्चों, देखो ऐसे लिखना पड़ेगा हम लोगों को, x is a number, x क्या है, तो ये एक नंबर है, लेकिन कैसा नंबर है, यहाँ पे लिखेंगे such that x square which is equal to क्या हो गया, नाइन हो गया, ठीक है। अब ये मैंने कैसे लिखा आपको थोड़ा बताती हूँ। जैसे देखो बच्चों, ये जो x है वो किसको डिफाइन कर रहा है, ये एलिमेंट्स को, यानी कि एक तो माइनस थ्री और दूसरा प्लस थ्री को, ठीक है। तो जब आप ये वाला इक्वेशन लेकर के इधर सॉल्व करेंगे ना बच्चों, तो x का वैल्यू क्या होगा, या तो माइनस थ्री होगा या फिर प्लस थ्री होगा, क्योंकि देखो हमें क्या चाहिए, देखो फाइनली क्या है बच्चों, यहाँ पे नाइन है ना, तो देखो नाइन कब आ सकता है, यहाँ पे क्या लिखा है x का स्क्वायर, यानी x का वैल्यू हम क्या ले कि नाइन आ जाए। तो देखो बच्चों, अगर मैंने x का वैल्यू प्लस थ्री लिया, ठीक है, और इसका स्क्वायर किया, मैंने अभी x का वैल्यू ना थ्री लिया है, ठीक है, थ्री लेकर के मैंने क्या किया, x का स्क्वायर किया तो क्या आ जाएगा बच्चों, नाइन आ जाएगा। मतलब x का वैल्यू ध्यान से देखना, x का वैल्यू जो थ्री है वो इस इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगा कि नहीं, जी बिल्कुल करेगा, ठीक है। अब एक और बात सुनो, अगर मैंने x का वैल्यू माइनस थ्री ले लिया, अगर मैंने x का वैल्यू माइनस थ्री ले लिया और फिर इस इक्वेशन में पुट किया तो x का स्क्वायर यानी कि माइनस थ्री का स्क्वायर। अब माइनस थ्री का स्क्वायर मतलब क्या, माइनस थ्री का मल्टीप्लाई करना है हमें दो बार, ठीक है। तो देखो थ्री थ्री से क्या हो जाएगा बच्चों, नाइन, और माइनस माइनस मिल करके प्लस, यानी कि यहाँ पे भी क्या आया बच्चों, नाइन आया, ठीक है। तो x के पॉसिबल वैल्यूज क्या क्या हो सकते हैं, एक तो माइनस थ्री और दूसरा प्लस थ्री, क्योंकि माइनस थ्री का भी स्क्वायर क्या होता है, नाइन होता है, और प्लस थ्री का भी स्क्वायर क्या होता है, नाइन ही होता है, ठीक है। तो देखो ये x किसको डिफाइन कर रहा है, ये जो एलिमेंट्स हैं उनको ही डिफाइन कर रहा है, ठीक है। इसके अलावा और कोई नंबर है क्या जिसका स्क्वायर करो तो आपको नाइन मिले, सोच लो सोच लो, नहीं मिलने वाला, ठीक है। तो बस ये हो जाएगा बच्चों आपका आंसर, यानी इस वाले सेट के लिए रूल मेथड में आ, हम इसको कैसे लिखेंगे, इस तरीके से लिखेंगे, ठीक, समझे। चलो अभी दूसरा वाला देखा जाए। यहाँ पे देखो बच्चों क्या है, अभी यहाँ पे आपको एक रिलेशन समझना पड़ेगा, यहाँ पे कुछ तो हो रहा है, देखो ध्यान से क्या हो रहा है। यहाँ पे है फाइव, फिर क्या हो गया टेन हो गया, फिर ये फिफ्टीन, ट्वेंटी, ट्वेंटी फाइव, मतलब हो क्या रहा है, सोचो क्या हो रहा है। यहाँ पे ये जो नंबर्स हैं ये सभी फाइव के मल्टीपल्स हैं, है ना। देखो फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव टू ज़ा टेन, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, है कि नहीं। यानी ये सभी नंबर्स क्या है, फाइव के मल्टीपल्स हैं, बराबर। तो इसको हम कैसे लिखेंगे, इस तरीके से, एक्स वेयर एक्स, ऐसे भी इसको रीड किया जाता है, ठीक है। जैसे मैंने आपको बताया था कि set A is the set of all x such that, इस तरीके से मैंने आपको बताया था ना। आप इसको ऐसे ही बोल सकते हो कि B which is equal to, मतलब B is the set of x where x, और फिर उसके आगे जो आपको डिफाइन करना है वो आप बता सकते हैं, ठीक है। तो इसको रीड करने के दो तरीके होते हैं, आप दोनों में से कोई भी, मतलब कैसे भी पढ़ो ठीक है, चलेगा, ओके। तो क्या लिखेंगे हम लोग, x यहाँ पे क्या है बच्चों, x is a multiple of five, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिखते हैं कि x is a multiple of five, ठीक है, मल्टीपल, मल्टीपल ही है ना, मल्टीपल ऑफ फाइव, ठीक है। जहां पर आ, मतलब यहाँ पे जो नंबर्स है, देखो मल्टीपल ऑफ फाइव अगर बोला तो इसके आगे भी तो नंबर्स मल्टीपल ऑफ फाइव होंगे ना। जैसे कि मैंने यहाँ पे लिख दिया बच्चों थर्टी, तो बताओ थर्टी मल्टीपल ऑफ फाइव है कि नहीं, बिल्कुल है। इसके आगे थर्टी फाइव ये भी है, लेकिन थर्टी और थर्टी फाइव क्या इस सेट के अंदर है, यस और नो, नहीं है ना। तो ये सारे नंबर्स आए तो वहां पर नहीं चलेगा। तो आपको क्या करना होगा, आपको ना यहाँ पे लिमिट भी डिफाइन करना होगा कि x की लिमिट कहाँ से कहाँ तक है, ठीक है, कहाँ से कहाँ तक है बच्चों। तो ये ना थर्टी से छोटे तक ही है, ठीक है, थर्टी से छोटा जो मल्टीपल ऑफ फाइव नंबर होगा बस वहीं तक है, ठीक है। अगर आपने ऐसे ही लिख करके छोड़ दिया, मतलब हम क्या समझे कि आगे भी जो भी मल्टीपल ऑफ फाइव होंगे सारे के सारे नंबर इस सेट के अंदर आ रहे हैं, ऐसा ही तो होगा ना। इसीलिए आपको क्या करना होगा, यहाँ पे जो आपका लिमिट है ना बच्चों, वो भी आपको यहाँ पर डिफाइन करना होगा, ठीक है। तो आप कैसे लिखेंगे, देखिए आपको बताती हूँ। And is less than थर्टी, यानी कि थर्टी से छोटे जो मल्टीपल ऑफ फाइव नंबर्स हैं वो सभी इस सेट के अंदर आएँगे, ठीक है। तो अगर आप इसको पढ़ोगे ना बच्चों तो आपको समझ में आ जाएगा कि ये जो एक्स है ये किसको डिफाइन कर रहा है, तो ये सारे नंबर्स को ही डिफाइन कर रहा है, ठीक है। क्लियर है आप लोगों को। अब चलो यहाँ पे तीसरा वाला देख लेते हैं, यानी कि सी। अब देखिए यहाँ पर क्या है, तो C which is equal to और ये सारे आ, मतलब इसके अंदर एलिमेंट्स दिए गए हैं। तो आप लोग को बता देती हूँ कि ये जो आ, मतलब एलिमेंट्स है ना बच्चों, ये कौन से वर्ड के हैं, तो डिवीजन वर्ड के हैं, D I V I S, division, ठीक है, इस तरीके से समझे। और ये जो डिवीजन है ना वो आपका कैपिटल लेटर में लिखा गया है, डिवीजन, इस तरीके से, ठीक। अब ये तो हो गया, इसे आपको क्या करना है, रूल मेथड में लिखना है। तो कैसे लिखेंगे बच्चों, यहाँ पे हम लिखते हैं कि देखो कोई ज़रूरी नहीं है कि आपको हर बार एक्स ही लिखना है, आप चाहो तो यहाँ पे वाई भी लिख सकते हो, चलेगा, ठीक है। तो वाई क्या है बच्चों, y is a letter of the word, कौन से वर्ड के ये सारे लेटर्स हैं, तो ये वाले वर्ड के division, D I V I S I O N, ठीक है। अभी आपको बहुत सारे सवाल आपके मन में उठ रहे होंगे, मैं सारे सवालों का समाधान आपको बताती हूँ, चिंता ना करो, सुनो ध्यान से। आपके मन में एक सवाल तो आया ही होगा कि मैंने आपको बताया था कि सेट के अंदर के जो एलिमेंट्स होते हैं उनको स्मॉल लेटर में लिखा जाता है, लेकिन यहाँ पे तो कैपिटल है, है ना। तो देखो बच्चों, आप कैपिटल में लिख सकते हैं कब, जब आपका मतलब जो वर्ड है ना, अगर वो पूरा के पूरा कैपिटल में है, जैसे यहाँ पे है डिवीजन, ठीक है, ये पूरा कैपिटल है ना, तो आप लोग ये सेट के अंदर के एलिमेंट्स को कैपिटल में लिख सकते हो, ठीक है, यहाँ पे चलेगा। लेकिन वैसे नॉर्मली अगर देखा जाए तो हम लोग क्या करते हैं, सेट के अंदर के एलिमेंट्स को स्मॉल लेटर में ही लिखते हैं, ठीक है। और एक और बात आप लोग को बता दूं, जैसे यहाँ पे आपका ये डिवीजन वर्ड है, ठीक है, तो डिवीजन के अंदर के जो भी लेटर्स है, देखो हमने यहाँ पे लिखा है, सबसे पहले क्या है बच्चों, डी, ये देखो डी लिखा, ठीक है। फिर क्या है आई, वो भी हमने लिखा। फिर क्या है वी, देखिए लिखा हुआ है। फिर उसके बाद क्या है बच्चों, आई, ठीक है। आप बोलेंगे आई तो लिखा ही नहीं, तो आपको बताती हूँ कि जो हमारा सेट होता है ना बच्चों, इसमें रिपीटेशन अलाउड नहीं है, यानी कि कोई भी एलिमेंट आपका रिपीट नहीं होना चाहिए, किसमें, सेट के अंदर, ठीक है। तो ये आई दोबारा से आया था ना, इसके लिए हमने इसको दोबारा से नहीं लिखा, क्योंकि एक बार हम लोग आई लिख चुके हैं, ठीक है, तो बार बार आपको आई लिखने की जरूरत नहीं है, ओके। तो इसको हमने क्यों नहीं लिखा, क्योंकि repetition is not allowed in a set, set के अंदर रिपीटेशन अलाउड नहीं है, ठीक है। फिर उसके बाद क्या है एस, तो यहाँ पे लिखा गया है, फिर से आई आ गया, लिखना है फिर से नहीं, एक बार लिख चुके ना, बस काम खत्म, ठीक है। फिर क्या है बच्चों ओ, तो ओ हमने लिखा और लास्ट में एन है तो एन लिख दिया, ठीक है। तो इस तरीके से हमने क्या किया, दोनों ही मेथड में इसको लिख दिया है और पूरी उम्मीद है मुझे आपको समझ में आया ही होगा, है ना। इसको कैसे पढ़ोगे बच्चों, आप यहाँ पे बोल सकते हो कि set C is the set of all x such that y is a letter of word division, यानी कि जो वाई है वो क्या है, इट is मतलब ये है वर्ड किसका, लेटर uh, है किसका, ये वाले वर्ड डिवीजन का, ठीक है, क्लियर। अब चलिए आगे चलते हैं।
जी हाँ, अब इसे आपको रूल मेथड में लिखना है, थोड़ा खुद से ट्राई करो, तब तक मैं ये थोड़ा मिटा देती हूँ। ठीक, चलो लेटर ऑफ, हाँ ठीक है। अब देखो बच्चों यहाँ पर क्या है, two four six eight two ten twelve fourteen, ये सब क्या है, आपको क्या लगता है? देखो इसी के जैसा है, सेम टू सेम। जी हाँ, ये जो सारे नंबर्स हैं ये क्या है, टू के मल्टीपल्स हैं। तो जैसे हमने यहाँ पे लिखा था ना, वैसे ही आपको इसे भी लिखना है, ठीक है। तो कैसे लिखोगे, यहाँ पे लिखोगे कि D is the set of all Z भी आप ले सकते हो, all Z such that Z, Z क्या है, तो it is a multiple of two, it is a multiple of two. And देखो बच्चों इसकी लिमिट कितनी है, आपको लिमिट भी डिफाइन करना होगा, ठीक है। तो ये देखो ये 14 से, अ, 14 के आगे अगर हम जाएँगे, देखो अगर मैंने बस इतना ही लिख करके छोड़ दिया, बस मैंने इतना ही लिखा कि z क्या है, z is a multiple of, multiple of the number two, ठीक है, बस मैंने इतना ही लिख करके छोड़ दिया। तो इसके आगे के जो नंबर्स होंगे जैसे कि 16, 18, 20, ये सभी भी तो मल्टीपल है ना 2 के, तो ये सारे नंबर्स भी इसके अंदर आएँगे, है ना। लेकिन क्या ये सभी नंबर्स यहाँ पे हैं? नहीं है। इसका मतलब क्या हुआ कि हमें क्या करना पड़ेगा, इसकी लिमिट बतानी पड़ेगी, तभी तो हम समझ पाएँगे ना कि ये जो z है ये किसको डिफाइन कर रहा है, ठीक है। तो इसकी लिमिट कहाँ से कहाँ तक है बच्चों, तो देखो यहीं तक है, यानी 16 से छोटे तक। तो क्या लिखेंगे, and is less than 16, समझे। तो इस तरीके से आपको रूल बना करके इसे लिखना है, ठीक। अब यहाँ पे ये भी देख लीजिए, अच्छा ये कैसा नंबर है, सोच करके बताओ। 4 है, फिर 9 है, फिर 16 है, और अगर मैं, अ, चाहूँ तो इसके आगे भी जा सकते हैं, जैसे कि, अ, चलो एक और ले लेते हैं, 25 है, और आगे जाना है, चलो 36 भी ले लेते हैं। तो ये सारे नंबर्स कैसे हैं सोचोगे तो आपको पता चलेगा बच्चों। देखो ध्यान से, ये क्या है, 2 का स्क्वायर, ये क्या है, 3 का स्क्वायर, ये है 4 का स्क्वायर, ये है 25 यानी कि 5 का स्क्वायर, ये क्या है, 6 का स्क्वायर। तो ये जो सारे नंबर्स हैं ना बच्चों, इनका नाम है परफेक्ट स्क्वायर नंबर। ये सभी क्या है, परफेक्ट स्क्वायर, क्योंकि 2 का स्क्वायर करेंगे तो 4 होगा, 16 क्या होता है, 4 का स्क्वायर, ठीक है। इसी तरीके से 49 जो है ये भी एक परफेक्ट स्क्वायर नंबर है। क्यों? क्योंकि अगर हम 7 का स्क्वायर करेंगे तो क्या आएगा, 49 आएगा, बराबर। तो अब मैंने तो आपको बता दिया ये सभी क्या है, परफेक्ट स्क्वायर नंबर है। तो यहाँ पे लिख दो अभी इसको कैसे लिखोगे, इस तरीके से हम लिखेंगे कि set X is the set of all X such that X क्या है, X is a perfect square number, ठीक है। एक्स यानी क्या, ये एलिमेंट को डिफाइन कर रहा है ये, okay. X is a perfect square number, अब देखो, अगर मैंने बस इतना ही लिख करके छोड़ दिया, इसके आगे कुछ भी नहीं लिखा, तो परफेक्ट स्क्वायर नंबर मतलब इसके आगे के जो भी परफेक्ट स्क्वायर नंबर्स हैं वो सभी भी आते जाएंगे, लेकिन इस सेट में खाली बस 36 तक ही नंबर है, है ना। तो हमें क्या करना पड़ेगा बच्चों, इसकी जो लिमिट है वो भी हमें यहाँ पे डिफाइन करनी पड़ेगी। तो हम क्या लिखेंगे पता है आप लोगों को, ये जो सारे नंबर्स हैं वो कहाँ से कहाँ तक हैं, तो देखो एक से लेकर के कहाँ तक है बच्चों, ये 36 यानी कि 40 तक है, बराबर। तो इसकी लिमिट भी आप लोगों को बतानी पड़ेगी। तो यहाँ पे हम लिख देते हैं बिटवीन 1 टू 40, ठीक है, यानी 1 से लेकर के 40 तक के बीच में, ठीक। अच्छा, ये जो बिटवीन लिखने का तरीका है ना बच्चों, इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो, कैसे वो भी आपको बता ही देती हूँ। जैसे यहाँ पे लिखना एक्स, ठीक है, और बिटवीन बोला ना, यानी कि, अ, 1 से बड़ा और फिर 40 से छोटा, मतलब इन दोनों के बीच में, 1 से लेकर के 40 तक के बीच में, ठीक है। तो ये बिटवीन को लिखने का ये भी एक तरीका होता है, ठीक है। इसका यूज़ मैं करूँगी प्रैक्टिस सेट में, अभी चिंता मत करो, अभी शुरुआत है ना, धीरे धीरे हम आगे बढ़ेंगे। एक ही बार सारी चीज़ें आपको बताने लगी तो आप कंफ्यूज हो जाओगे, ठीक है। चलो अब इसको हटा देते हैं, बाद में बताऊंगी, ठीक। तो ये वाला, अ, जो पॉइंट है वो आपको क्लियर हुआ। अब देखो यहाँ पर, चलो ये तो खत्म हो गया ना, हम्म। और ये वाला तो मैंने आपको बता ही दिया था, वोवेल ऑफ इंग्लिश अल्फ़ाबेट। और लास्ट में देखो बच्चों, ये आपके लिए होमवर्क क्या लिखा है, अ, set G is the set of all x where, मतलब such that x is an integer and x is between minus three and minus, uh, minus three and plus, plus three. देखो बच्चों, ये देखो बिटवीन लिखने का तरीका, ओके। ये जो एक्स है वो किसके किसके बीच में आ रहा है, तो माइनस थ्री और प्लस थ्री के बीच में आ रहा है, ठीक है। और x क्या है, तो x आपका इंटीजर है। अब मुझे बताइए इंटीजर क्या होता है बच्चों, इंटीजर में निगेटिव नंबर्स भी आते हैं, पॉजिटिव नंबर्स भी आते हैं, ठीक है। तो x क्या है, इंटीजर है, लेकिन सारे के सारे इंटीजर्स नहीं है, तो फिर कौन से इंटीजर्स वो, अ, किसके किसके बीच में आएंगे, तो इसके और इसके, यानी कि माइनस थ्री और प्लस थ्री के बीच में आएंगे, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पे थोड़ा इंटीजर लिखने की कोशिश करूँ तो कैसे आएगा बच्चों, देखो बीच में तो जीरो आ जाएगा, इसके आगे जाएंगे तो सारे पॉजिटिव नंबर्स आएंगे, ठीक है, इसके पीछे जाएंगे तो निगेटिव नंबर्स आएंगे, ठीक है ना, इस तरीके से, बराबर। तो लिमिट क्या बताई गई है इससे, देखो x क्या है, माइनस थ्री से बड़ा, और जब हम इस साइड जाते हैं तो बड़े नंबर्स आते हैं ना, माइनस थ्री से बड़ा यानी कि यहाँ से हम शुरुआत करेंगे, और प्लस थ्री से छोटा, देखो लेस देन प्लस थ्री यानी कि इससे छोटा, मतलब यहीं पर हम आकर के रुक जाएंगे, ठीक है। तो इस सेट के अंदर कौन कौन से एलिमेंट्स आएंगे बच्चों, तो यहाँ से यहाँ तक के एलिमेंट्स आएंगे ओनली, तभी तो, अ, वो वाली जो कंडीशन यहाँ पे दी गई है वो सेटिस्फाई हो पाएगा, बराबर। तो ये जो आपका सेट जी है इसके अंदर कौन कौन से एलिमेंट्स आएंगे, minus two, minus one, zero and one two, ठीक है, समझे ना। तो यहाँ पे चलिए हम लिख देते हैं, वैसे आप लोग कमेंट में ज़रूर, अ, लिखिएगा, ठीक है, ये आपके लिए है, आप ज़रूर कमेंट में लिखिए कि, अ, यहाँ पे ये सेट में कौन कौन से एलिमेंट्स आएंगे, ठीक है। चलो मैं भी लिख देती हूँ।
एक तो माइनस टू आएगा, दूसरा minus one, zero, plus one and plus two, ठीक है। चलो आपका काम मैंने ही कर दिया है ना। तो ये थे बच्चों दो मेथड्स, आई होप कि आप लोग को समझ में आए ही होंगे, है ना। तो यहाँ पर जो कुछ भी बेसिक था वो सारी चीज़ें हमने समझ ली है। अभी नेक्स्ट वीडियो से जो आपका प्रैक्टिस सेट 1.1 है ना बच्चों, उनको हम स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो जितना मैंने आपको सिखाया है आप लोग अच्छे से रिवीजन कर लीजिए और इसको तो अच्छे से करना, क्योंकि प्रैक्टिस सेट में इस तरीके के क्वेश्चंस आपको देखने के लिए ज़रूर मिलेंगे, ठीक है बच्चों। तो आज के लिए बस इतना ही। और सुनो, आप लोग को बता देती हूँ, जैसे कि मैं आपको यहाँ पे जो भी सॉल्यूशंस करवाती हूँ, जो भी आपको सिखाती हूँ, अगर आपको उसकी पीडीएफ फाइल चाहिए तो आप लोग टेलीग्राम चैनल में जा करके ले सकते हैं, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। तो चलो चलते हैं, गुड बाय एवरीवन।